हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया के अंदर बिकने वाली सभी 7 Seater car के बारे में। कौन कौन सी 7 Seater car आपको इंडिया में देखने को मिलती है, इसके बारे में बात करेंगे। और आपको 7 सीटर लेना है तो देख सकते हैं कौन कौन सी गाड़ी मिलती है। हमारे देश में 7 Seater car को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है क्योंकि इसमें आपको पावर के साथ साथ स्पेस भी देखने को मिल जाता है। इंडिया के लोगों को कार में स्पेस और परफॉर्मेंस ही ज़्यादा चाहिए होता है बाकी फीचर्स के मुकाबले। हमारे देश में 7 Seater car के बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आप अपने बजट के हिसाब से जो गाड़ी पसंद हो ले सकते हैं। इस वीडियो में मैंने महंगी और सस्ती दोनों 7 सीटर को रखा है ताकि आपको समझ में आ जाए आपके बजट में कौन सी गाड़ी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं हमारे देश में कौन-कौन सी कंपनी 7 Seater car को बेचती है। रेनॉल्ट की 7 सीटर पर नज़र डालते हैं। रेनॉल्ट में आपको एक ही 7 सीटर देखने को मिलती है जिसका नाम है टाइबर। इसकी एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो पाँच लाख अट्ठासी हज़ार रुपये से लेके आठ लाख चौवालीस हज़ार रुपये तक जाती है। ये इंडिया की सबसे सस्ती 7 Seater car है। हुंडई की 7 सीटर पर नज़र डालते हैं। हुंडई इंडिया में सिर्फ एक ही 7 सीटर सेल करती है जिसका नाम है अल्काजार। इसमें आपको क्रेटा का इंजन ही देखने को मिलेगा। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो सोलह लाख चौवालीस हज़ार रुपये से लेके बीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये तक जाती है। स्कोडा की 7 सीटर को देखते हैं। स्कोडा की भी सिर्फ एक ही 7 सीटर हमारे देश में सेल होती है जिसका नाम है कोडियक। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो पैंतीस लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से लेके अड़तीस लाख उनचास हज़ार रुपये तक जाती है। इसमें आपको फोर बाई फोर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये हमारे देश में उतनी सेल नहीं होती है। अब जीप की 7 सीटर को देखते हैं। जीप की भी एक ही 7 सीटर हमारे देश में लॉन्च हुई है जो कि हाल ही में हुई है जिसका नाम जीप मेरिडियन है। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो उनतीस लाख नब्बे हज़ार रुपये से लेके छत्तीस लाख पंचानवे हज़ार रुपये तक जाती है। इसका भी परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिल रहा है। ये भी अच्छी खासी सेल हो रही है। एमजी की 7 सीटर की तरफ नज़र डालते हैं। एमजी की भी एक ही 7 सीटर हमारे देश में सेल होती है जिसका नाम है हेक्टर प्लस। इसमें आपको 6 और 7 सीटर वाला दोनों वेरिएंट देखने को मिल जाता है। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो सोलह लाख पंद्रह हज़ार रुपये से लेके बीस लाख पचहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। टाटा की 7 सीटर को देखते हैं। अब टाटा की भी एक ही 7 सीटर सेल होती है हमारे देश में जिसका नाम है सफारी। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो पंद्रह लाख पच्चीस हज़ार रुपये से लेके तेईस लाख छियालीस हज़ार रुपये तक जाती है। ये सिर्फ डीजल में मिलने के कारण इसकी सेल कम होती है। महिंद्रा की 7 सीटर को देखते हैं जिसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहले नंबर पर है महिंद्रा की एसयूवी स्कॉर्पियो जिसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो तेरह लाख चौवन हज़ार रुपये से लेके अठारह लाख पैंसठ हज़ार रुपये तक जाती है। हाल ही में स्कॉर्पियो के नेक्स्ट जनरेशन को लॉन्च कर दिया गया है और प्राइस को काफ़ी कम रखा गया है। दूसरे पोजीशन पर है X U V seven double O जिसकी एक्स शोरूम प्राइस तेरह लाख अट्ठारह हज़ार रुपये से लेके टॉप एंड वेरिएंट की कीमत चौबीस लाख अंठावन हज़ार रुपये तक जाती है।
इसमें आपको अभी भी एक साल का वेटिंग पीरियड कम से कम देखने को मिल रहा है। स्कॉर्पियो के आने के बाद शायद इसमें वेटिंग पीरियड कम देखने को मिले। तीसरे नंबर पर है बुलेरो और बुलेरो नियो। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो बुलेरो की नौ लाख तैंतीस हज़ार रुपये से लेके दस लाख छब्बीस हज़ार रुपये तक जाती है और बुलेरो नियो की प्राइस नौ लाख उनतीस हज़ार रुपये से लेके ग्यारह लाख अठहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। हमारे देश में बुलेरो को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। चौथे पोजीशन पर है मराजो, जिसकी एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो तेरह लाख सत्रह हज़ार रुपये से लेके पंद्रह लाख चौवालीस हज़ार रुपये तक जाती है। ये गाड़ी हमारे देश में उतनी सेल नहीं होती है, उतनी ज़्यादा पसंद नहीं की जाती है, लेकिन इसमें आपको कंफर्ट काफ़ी देखने को मिलेगा। टोयोटा के 7 seater की तरफ नज़र डालते हैं। अब पहले पोजीशन पर है फॉर्च्यूनर। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो इकतीस लाख उन्यासी हज़ार रुपये से लेके अड़तालीस लाख तिरालीस हज़ार रुपये तक जाती है। हमारे देश में अगर किसी का बजट पचास लाख रुपए है तो वो फॉर्च्यूनर ही लेना पसंद करेगा। देसी गांवों में इसका बहुत ही ज़्यादा क्रेज है। फॉर्च्यूनर को हमारे देश में बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। दूसरी है इनोवा क्रिस्टा। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो सत्रह लाख छियासी हज़ार रुपये से लेके पच्चीस लाख अड़सठ हज़ार रुपये तक जाती है। इनोवा क्रिस्टा जैसा रिलायबल इंजन और कंफर्ट आपको किसी में भी देखने को नहीं मिलेगा। इस गाड़ी में बहुत ही ज़्यादा कंफर्ट देखने को मिलता है। मारुति सुजुकी की 7 सीटर की तरफ नज़र डालते हैं। अब पहले नंबर पर है सबसे ज़्यादा बिकने वाली 7 सीटर अर्टिगा। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो आठ लाख पैंतीस हज़ार रुपये से लेके बारह लाख उन्यासी हज़ार रुपये तक जाती है। हाल ही में अर्टिगा को अपडेट किया गया है, इसके बाद इसकी सेफ्टी भी शायद थोड़ी बढ़ गई हो। दूसरे पोजीशन पर है एक्स एल सिक्स। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ग्यारह लाख उनतीस हज़ार रुपये से लेके चौदह लाख पचपन हज़ार रुपये तक जाती है। हाल ही में इसको भी अपडेट किया गया है और लॉन्च किया गया है, उसके बाद इसकी सेल में भी अधिक देखने को मिली है। तीसरे पोजीशन पर है ईको। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो चार लाख चौंसठ हज़ार रुपये से लेके पाँच लाख चौरानवे हज़ार रुपये तक जाती है। हमारे देश में ईको हर महीने टॉप टेन की लिस्ट में रहती है। ईको को हमारे देश में बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। किया की 7 सीटर की तरफ नज़र डालते हैं। किया की एक ही 7 सीटर हमारे देश में ज़्यादा पसंद की जाती है, जिसका नाम है कैरेंस। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो नौ लाख साठ हज़ार रुपये से लेके सत्रह लाख सत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। हाल ही में किया कैरेंस को लॉन्च किया गया था फरवरी में, उसके बाद इसका अच्छा परफॉर्मेंस था। अब उसका इतना खास परफॉर्मेंस नहीं है, धीरे धीरे इसकी सेल में कमी होते जा रही है। ये थी दोस्तों हमारे देश में बिकने वाली 7 Seater car और इसके अलावा भी बहुत सी कारें हैं जो हमारे देश में सेल होती है, लेकिन उनका परफॉर्मेंस, उनका सेल उतना खास नहीं है, इस कारण मैंने उन्हें लिस्ट में नहीं रखा है। ये गाड़ियाँ जिनको मैंने लिस्ट में रखा है ये सबसे ज़्यादा सेल और पसंद की जाती है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।